दसवी ग्लास के प्यारे बच्चों, राजस्तान सरकार ने जो कोरोना के बाद में जुटियें होई थी, नौवंबर में इसकूले खोलने जा रहे हैं, उस समय आपको केवल 60% कोर्स पढ़ना है, 40% कोर्स आपके अटा दिया है पर तेक सब्जेक्ट में, तो कौन सा 60% आपको कि संस्किर्ट संसोदित कोर्स 2021, 40% हटाए गए पार्ट, यनि 40% डिलिटेड चाप्टर के अंदर पहला, दूसरा, पांचवा, सात्वा, नौवा और चौद्वा पार्ट संस्किर्ट में आपके अटा दिये हैं, तोटल 6 पार्ट हटाए हैं, अब राइट एंड साइड में और 15 पार्ट आपको पढ़ना, यनि कि आपके टोटल 9 पार्ट ही पढ़ने हैं, तो आप मेरिट में आ सकते हो क्योंकि कोर्स बिल्कुल कम हैं, लेकिन ये भी ध्यान रहे हैं कि आपके कोर्स कम हैं, तो समय भी आपके बहूत कम हैं संस्किर्द व्याकरण में कौन-कौन से टॉपिक अटाएं हैं उसके लिए आप ये वीडियो जरूर देखें लाच तक आपको वीडियो देखना है क्योंकि गोर्मेंट ने जो ये एडवाइजरी जारी किया है हम जो आपको बताने जाएंगे ये सारा का सारा गोर्मेंट ने अपलोड किया है और साला परदानों को प्रिंसिपल एड़मास्टर को भी वेजा है जी हाँ ये सारा का सारा पाठेकरम में 40% कटोती नौवी से बार भी तक किया है ये नियम और पाठेकरम बोर्ड ने अपलोड कर दिया है अपलोड में आपको जहां नहीं मिले तो हम सारे सब्जेक्ट के अलग-अलग बता रहे है कि बताने से कुछ भी नहीं होगे यहाँ पर एक्स्प्लेंड भी करेंगे तो ये आपका सबसे पहला स्क्रीन शोट है पेज नमर वन आप राइट एंड साइट टॉप में देख सकते हो टैंज संस्किट शंशोदित कॉर्स 2021 में शबी विश्यों के लिए चैनल को आपको विजिट करना है हिंदी मीडियम और फोर इंग्लिश मीडियम आलसो आपको ये हमारा जो है वीडियो देखना होगा और माजिमिक सिक्सावोट रास्तान अजमेर परीक्षा 2021 के लिए शंशोदित पार्टे करम पहले आपको बताएंगे हम आपको जो ये बता रहे हैं ये आपके पेज नमर एक से शुरू कर रहे हैं तो आपको ये देखना है पेज नमर तेरा तक आपको देखना है तेरा तक आपको पूरा पूरा बता देंगे ये संस्किर्ट का वीडियो पहले ही हम बता चुके हैं पेज नमर एक से लगाकर आठ तक आपके जो कॉर्स में पढ़ना है 60% वो आपको बता रहे हैं उसके बाद में पेज नमर 9 से लगाकर के 13 तक 40% आपको जो नई पढ़ना है उसको बताएंगे इसलिए आप एक एक पेज का स्क्रीन शोट लेकर के सुरक्षित रखे इस तेसरी बाद्शा आपके कक्षा दस्वी और संस्किर्द का शन्शोदित कोर्स है ये आपका रिवाइज कोर्स है परिक्षा आपकी सेतन तिक होगी शमे आपके सवा तीन गंटे का बोड एक्जाम होगा और उसके दोरान आपके 80 नमर का पेपर होगा सत्रांग आपके 20 नमर के जाएंगे लेकिन आप एक बाद यहां रखें जो हम आपको यहां पर 80 नमर का सिलेवस बता रहे हैं वो का वो आपके 20 नमर का जो सत्रांग जाएगा उस दाना जागा जो भी आपकी प्रिक्षा होगी आप यहां पर समरी बता रहे हैं समरी का मतलब आप समझे रहे हैं और यह पहले से ही जो पुराना सिलबस था 100 परशेंट उसके अंदर सेम टू सेम हैं कुछ टोपिक कम किये हैं लेकिन यह चार पॉइंट्स जो कई सालों से चले आरहे हैं यह same to same है और इसका अंकबार यानि कि उसके जो माक्स है वो भी same to same है करम संक्या एक में अधिकम शेत्र है पठिताओ बोधनम पठिताओ बोधनम का मतलब होता है जो आपने पढ़ा है यानि आपकी जो बुक है उस बुक का 27 नमबर निश्चित किया हुआ है यानि कि आपकी क परकार के किस टाइब के क्यूशन आएंगे वो हम आपको पेज नमर चार पर बताएंगे ये दो पेज नमर है अब सेकिंड नमर पे लिखा है आपका जो unseen passage यानि कि आपको जो गध्यांस दिया जाता है संस्किर्द में और उसके जो क्रिशन होते हैं उनके आंसर लिखने उ आपको बता देंगे तीसरे नमर में व्याकरण आपके पचीस नमर की है इसमें भी कौन-कौन से टॉपिक बाटाएं आगे विस्तार से बता देंगे रचनातमकारी अठारा नमर का वो भी आपको बता देंगे असी नमर का ये पेपर बन रहा है अब आपको ले चलते हैं प तीसरा, चोथा, छटा, आठवा, दसवा, ग्यारवा, बारवा, तेरवा और पंदरवा पार्ट आपके कॉर्स में वाकी सारे के सारे छे पार्ट अटा दिये यहाँ पर आपके सामने नौ पार्ट है ये नौ पार्ट आपके संस्किर्ट में दसवी कक्षा में बोड एक्ज इस यहें दात खोलो में तुमारे दात गिनूँगा इस तरह से यह आपका एक नाटक पाठ है चटा पाठ मारणा परताप का है आठवा पाठ करम योगी श्वामी केश्वा नंद का काफी लंबा चोड़ा पाठ है दसवा पाठ सुभा सिरतनानी श्लोक वाला पाठ है ग्यार पाठ आचारियोपदेश अंतिम पाठ बहुत अच्छा पाठ है इस तरह से यह 9 के 9 पाठ हमारे चैनल पर पढ़ाए हुए है यानि कि हमारे चैनल पार आपकी संस्किर्थ पूरी की पूरी पढ़ाई हुई है व्याक्रण भी पढ़ाई हुई है और सारे के सारे पार्ट भ भी आपके शिक्षा से समंदि समाचार वो देते रहेंगे बहराल हम इस syllabus के according जो आपका पहला पढ़िताओ वो अधनम है वो हमने बता दिया अब ले चलते हैं पेज नमर चार पर यनि कि ये जो आपके 9 पाठ है इन 9 पाठों में से प्रश्ण किस टाइब के पूछे यनि ये 27 जो नमबर आपके सामने है इन 27 नमबर को हम डिवाइड करने जाएंगे कि इन पाठों में से किस टाइब के पूछे जाएंगे और वो 27 नमबर कैसे बनेंगे वो हम आपको बता रहे हैं जी हाँ ये आपका जो बोड के द्वारा अपलोड गिया गया उसमें नहीं हैं लेकिन ये आपके बुक के अंदर है जो 27 नमर का उपर पेज नमर चार लिख दी आपने 10 संस्किर संसोदित कोर्स है ये संसोदित कोर्स को हो चाए पहले का कोर्स को हो इसके अंदर जो केवल 7 परकार के प्रशन आपके 9 पार्ट में से पूछे जाएंगे पहला टाइप है आपका पार्टे पुस्तकस से गधियान ससे हिंदी भाषा या अनुवाद दोईयो एकससे यनि दो आपके गधियांस आएंगे उनमें से एक का हिंदी भाषा में अनुवाद करना तरीका क्या है है हमारे चैनल पर बतायी हुआ है पहले का slavery नहीं है लेकिन वहांपर आमन ढख लखस कोई सब्सक्रार कि यह पहले पाट में अच्छे तरीके से समझाएं करने हैं यह चाहर नबर आपको एक भी नहीं छोड़ना है क्योंकि छोटा कुर्स है तो आपको बहुत ज्यादा फायता होगा चोते नमबर पे पार्टे पुस्तक से नाट्यांस साथ संस्कृत व्याख्या है नहीं दो नाट्यांस आएंगे उनमें से एक ही संस्कृत व्याख्या करनी है आपको नाट्यांस की संस्कृत वाया क्या कैसे की जाती है वो आपके तीसरे पार्ट में अच्छे से मनलब जो जरंबश्वे शिंग है दंतास्ते गणिश्य वाले पार्ट के अंदर बहुत अच्छे से समझाया हुआ है इसके अलावा पांचवे नंबर बे प्रश्णो त्राणी संस्कृत माध्यमेन अश्टसू पंच प्रश्णा नाम यानि जो आपके नौ पार्ट कॉर्स में है 15 में से नौ पार्ट कॉर्स में है उन नौ पार्ट में से आपके आठ प्रश्ण आएंगे उन में से आपको कितने निर्मान समंदित आपके आएगा और सात्वा है पाट्टे पुस्तकाद श्लोक दोयव लेखनम यह तीन नमर का है एक श्लोक आपके डेट नमर का है यनि पूरी पाट्टे पुस्तक में से जो आपके नो पाट कॉर्स में है उनी मेंसे ही आपको श्लोक लिखने है पहले पार्ट का नहीं लिखना है क्योंकि वो कॉर्से अटा दिया गया है इसलिए जो नो पार्ट आपके बन रहे हैं उनी मेंसे जो स्लोक वाला पार्ट है उन मेंसे चार स्लोक याद कर लेने क्योंकि दो तो पाटे पस्तुक में आगे, तो क्या करेंगे, बाकी के लिखेंगे, तो आपको तीन नमर मिलेंगे, इस तरह से ये आपके बुक मेंसे 27 नमर पूरे हो रहे हैं, अब आपको बता रहे हैं, अप अप टिताव बोधनम, यह आपके पेज नमर पाँच है, पेज अंदर सबसे पहला आपका गध्यांस में से शीर्षक परदान यहीं शीर्षक लिखना है टाइटल लिखना है वो आपके एक नमबर का होगा सेकिंडा संस्किर्द माध्य मैंने प्रश्णो उत्राणी यहनी और थर्ड नमबर पे अनुचेद पर आदारिद भाशिक कारे आपके चार नमबर का आएगा यह भाशिक कारे कितने परकार गगूल पांच परकार गवता है तो दो साइद वो अटा दिये हैं और यह तीन आपके रहे हैं ये आपके तीन कोर्स में वाकिशू कर्तिरी क्रिया चैनम यनि आपको एक सेंटेंस देके बोलेंगे इसके अंदर कर्ता कोन है क्रिया कोन है इस तरह से और उसके बाद में सेकेंड नमर में कर्तिरी क्रिया अनवीती यनि एक सेंटेंस को इदर वाला उदर उदर वाला उदर बाक्त के लिख देंगे उसको सही लिखना है करता पहले लिखना करम बीच में लिखना क्रियालाश में लिखनी है इस तरह से आपका शेकिन नमर हो गया थर्ड नमर में विशेशन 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 विश व्याक्ष्ण है व्याक्ष्ण समंधित पूछेंगे और तीन टाइब के वो आपके जो है दो टाइब के पशेश्चन एक प्रक्रदान करना संस्केर उत्तर देना पांच चरति नमर है अब आपको ले चलते हैं व्याक्रण की और व्याक्रण में कौन-कौन से टॉपिक कट कर दिया है और कौन से जोड दिया है जो जोड दिया है वो यहाँ पर बता रहे हैं आप देख सकते हो नमबर तीन व्याक्रण व्याक्रण के अंदर कुल आपके 5 और 2-7 टॉपिक है लेकिन यहाँ पर आपके सामने जो है 5 टॉपिक है 5 टॉपिक में से भी कुछ हटा दिया देख लिए सबसे पहले यहाँ पर 25 नमर की व्याक्रण है 25 में से संदी आपके 4 नमर की है बहुत ही अच्छा मोका है क्योंकि संदी आपके 3 की 3 कौर्स में थी यहाँ पर E लिखा हुआ है A और A आपके हटा दिया है A के अंदर आपके स्वर संदी थी और A के अंदर वेंजल संदी थी E के अंदर विसर्ग शंदी आपके कॉर्स में है स्वार और वेंजल संदी आपको नहीं पढ़नी है विसर्ग शंदी आपको पढ़नी है ये विसर्ग शंदी चार नमर की है बिल्कुल सरल हो गया मामला और सेकिंड नमर में समास आपके केवल अविभाव समास आपको पढ़ना है दो समास आपके हट गए हैं कौन से हट गए हैं 9 से 13 पेज नमर पर आपको बता देंगे अभी पेज नमर 6 चल रहा है अविभाव के अंदर भी 7 आंट परकार होते हैं उनको आप अच्छे से समझ सकते हो हमारे चैनल पर समझाया हुआ है अविभाव समास केवल अविभाव समास पढ़ोगे और तीन नमर मिल जाएगा ऐसा सोबाग्य है बार बार नहीं मिलेगा वाक्यसू समस्त पदा नाम विग्रे विग्रा नाम चैस समास यनि कि अगर समास दिया है तो उसका विग्रे करना है और विग्रे किया हो तो उसको वापस समास करना है तीन नमर का क्यूशन पूचे जाएंगे अब आपके तीसरे नमर पे कारकानी यनि उपद विवक्ते नाम प्रयोगा तेसाम सामाने नेमनाम प्रिष्ट्य है मतलब पूरा का पूरा कारक है कारक में आपको निराश नहीं होना है क्योंकि सब्दरूप दातरूप का आपको practice है तो आप कारक अच्छे से समझ सकते और वैसे भी नहीं समझ सकते तो हमारी चनप पर बहुत ही विस्तार से समझाया हुआ है तो कारक आपके तीन नमर का है यही कारक आपको पढ़ना है बहुत अच्छे विस्तार से अब देखिए परत्य परत्य के अंदर भी बहुत सारा फॉर्शन अटा दिया है क्रदंत का मतलब होता है कृत परत्य परत्य आपके सत्री शानच यह दो परत्य कोर्स में रखे हैं बाकी के दो साइद अटा दिया है जो अटा दिया है वो आपको 9 से 13 बताएंगे चार नमर का है और तद्धित परत्य के अंदर दो आपके अटा दिया है यहां पर तीन है मतुप इन और ठन यह तीन परत्यों की प्रैक्टिस करने यह निकुल मिला के पाँच परत्य और चार नमर बहुत अच्छा मोगा है एक एक परत्य को जड़ से समझ लेना हमारे चैनल पर सारे 30-35 परत्य समझाई हो है दूसमें से सत्री सानच मत उठन नहीं यह आपके मिले वहां पर आप अध्यन कर सकते हो जी हाँ अब आप देख सकते हो नमर पाँच पे अव्य पदानी आपके कुल 33 अव्य थे 33 में से यह आपके पाटे पुस्तक में कथा या मनुच्छे दे समवादे पध्यवा आया नाम परियोग है अव्यों का वहां पर परियोग करना है तीन नमर का अपि अती इव उच्चई कदा कुता है नूनम यत अत्र तत्र कुत्र इदानीम संपती अधुना बही एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चवदा पंदरा पंदरा अव्या ही आपके सेस रहे हैं तेतीस अव्यों में से कुछ अव्या यहां पर आपके हटा दिये है और क्या हटा है यह जो हम बता रहे हैं यह तो आपको पढ़ना है जो नहीं पढ़ना है वो 9 से 13 आपको पेज नमर पर बताएंगे जी हाँ ये आपके व्याकरण का बचा हुआ छटा साथवा और आठवा पॉइंट है साथ पॉइंट नहीं है कुल आठ पॉइंट है तो यहाँ पर दो आप पे नमर साथ है जो यहाँ पर देख सकते हैं आपके कोर्स में वाच्चे परिवर्तने यनि लट लकारे ये तीर नमर का वाच्चे आपके पूरा का पूरा कॉर्स में है जो आपके बुक के पीछे लिखा हुआ है सारा का सारा और हमारे चैनल पर भी चार वीडियो बनाएं वाच्चे सबसे जटिल टॉपिक है अगर हमारे चैनल पर आप देखेंगे तो आपको समझ में आगे क्योंकि पहला वीडियो हमारे सरल है, दूसरा उससे आर्ड है, तीसरा उससे आर्ड है इस तरह से आप बार बार देखेंगे और जहाँ पर वाँ आपको जो चीज डिमांड की जाते है सब्दुरूप दातुरूप क्या क्या रटना है वो चीज रटलेंगे तो आपके बाच्चे का प्रेश्ण भी राइड हो जाएगा अब आप चलते हैं साथ नमबर पे समय लेखनम ये भी आपके पूरा का पूरा कॉर्स में है गटिका चितर साहिन अंका नाम शब्दे इस्ताने शब्दई ये आपके समय बताना आपको संस्कृत में दो नमर का बहुत ही सरल टॉपिक है सबसे सरल टॉपिक है ये दो नमर का है और उसके बाद में आठवा है असुद्धी संसोधन वाक्यों में लिंग समंधी अशुद्धी विबक्ति शमंधी अशुद्धी वचन समंधी अशुद्धी पूष शमंधी अशुद्धी लकार समंधी अशुद्धी ये असुदी का संसोधन करके लिखना हमारी चनल पर अच्छे से असुदी संसोधन समझाया आप समझ सकते हो इसी के साथ में जो व्याक्रण जो आपके कॉर्स में था वो यहीं पर पूरा हो रहा है अब हम ले चलते हैं आपको रचनात्मकारिय की तरह है जी हां रचनात्मकारिय में आपके कुल पांच टॉपिक है और ये अठारा नमर के थे लेकिन यहां हम आपको बता देते हैं कि आपके स्क्रीन के शामने जो संसोधित कर्स है उसके अंदर केवल तीन टॉपिक है तो तीन टॉपिक आपके अठारा नमर के बन गे पहले पांच टॉपिक थे वो अठारा नमर के थे दो हटा दिये ये तीनो टॉपिक आपके चार चार नमर के थे चार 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 बारा नमर के थे लेकिन वहाँ जो दो टोपिक एक्ष्णा थे वो तीन-तीन नमर के थे वो अटा दिये हैं 6, नमर 12 और 6, 18 होते हैं लेकिन आपर 6, 6, 6, 18 हो रहे हैं अब चर्चा करते हैं कि रचनात्मक कारियों में 18 से 18 नमर कैसे प्राप्ट कर सकते हैं नमबर एक में कमपी विश्यम स्वेक्रितिय प्रार्थना पर्त्रम आत्मिय जनानप्रतिय अनौप चारिक पत्रम यनि कि यहां पर आपको किसी भी विश्य को स्वीकार करके प्रात्ना पत्र लिखना है प्रात्ना पत्र अबलिक किया हुआ है उसके बाद में आपको अनौप मुप्त के हैं यानी चोर नमर का जो ये रचना चोथे नमर पर रचनात्मकारिय ये आपके 18 के 18 नमर बिलकुल मुप्त के हैं इसलिए इसको नहीं कमाना है सेकिन नमर में संकेत आदारी समाद लेकर 6 नमर का कोई चिंता नहीं किरनी है क्योंकि हमारे चैनल पर अनुवाद कारिय भी बहुत अच्छे से समझाया हुआ है आपकी व्याक्रण की प्लेलिस्ट में जाकर के आप इसको ढूड़ करके पढ़ सकते हो वहाँ पर आपके 6 नमर का टॉपिक कवर हो जाएगा इसी के साथ में ये जो रचनात्मक कारी है आपके 3 टॉपिक है जो 6 6 6 18 नमर के है ये कलियर हो जाने चाहिए हमने बता दिया आपको अब देखिए आपका पेज नमर 8 आपको पता है यहीं पर पूरा हो गया तो यहाँ हमने आपको चार परकार से आपका कॉर्स डिटेल से समझाया अब पेज नमर 9 से लगा करके 13 तक आपके जो कॉर्स में नहीं है यनि हटाया क्या है वो आपको बताएंगे जी हाँ यह देख लिजिए टैंथ संस्किर्थ हटाया गया इनि डिलिटेट कोर्स आपके पेज नमर 9 आ गया जी आमातिमीक सिक्सा बोड राजस्तान अजमेर परिक्षा 2021 के लिए हटाया गया भाग यह हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों के लिए है पुस्तक का नाम इसपंदना आपको पता ही है आपको कौन-कौन सा कॉर्स में है और कौन-कौन सा नहीं है वो विस्तार से समझाया हुआ है वो आप लोग वहाँ जाकर के देख सकते हैं तो अब हम सीधे लेकर चलते हैं पेज नमर 10 पर जहां पर आपको बताया जाएगा कि आपके कॉर्स में से हटाया क्या है तो ये लीजिए पेज नमर दस आपका आगया यहाँ पर आपके पुस्तक का नाम इस्पंदना 10 संस्किर्द अटायागा डिलेटेड कोर्स है और पेज नमर दस आपका इकाई की इकाई संख्या के अंदर एक नमर पठीता अवबोधनम पहले ही हम बता चुके हैं पठीता मतलब होता है आपकी बुक आपकी टैक्स बुक आपकी पाठे पुस्तक इसके अंदर अध्याय शंख्या दीवी यह परतमें पाठे द्वित्या पाठे पंच में पाठे शंगे शंगे शंग्ती भी अटा दिया है पांचमा पाठ आपके वाक के लिए उसको भी अटा दिया उसको साथमा पार्ट बहुत छोटासा पार्ट फा लोकितम्मम्करडियम यह भी आपके हटा दिया है। संस्किर्ट घटाया जी हां यह पेज नमर यह आपका टैंथ संस्किर्थ घटाये गया डिलेटीड कोर्स के अंदर आप सीधा-सीधा दें सकते हो तीन पॉइंट वहाँ पर जो 6 नंबर के 6-6 नंबर के थे उसके अलावा यहां पर 4 पॉइंट और 5 पॉइंट हटा दिया बहुत सरण पॉइंट थे लेकिन हटा दिया कोई बात नहीं यह आपको अध्यन नहीं करना है देखे घद्यांस के बीच में से जो चीज अड़ाते हैं क्यूंकि आपके अभ्यास के लिए तो यह भी साथ में होगा लेकिन आपको यह चीज नहीं आएगी चोथे नंबर पे संग्या इस्ताने सर्वनाप प्रयोग है आपको कोई शब्द देखर के उसका प्रयाइवाची गध्यांस में से पूछा जाएगा लेकिन इसकी चर्चा हम क्यूं करें क्यूंकि यह आपके कोर्स से हटा दिया गया है और क्या हटा है आपने देखते हैं जी हाँ पेज नंबर बारा पे आप देख सकते हो यह आपके व्याक्रण है टैंस संस्किर्ट अटाया गया डिलीटेट फोर्सन डिलीटेट कॉर्स आपका क्या है वो व्याक्रण के अंदर देख लीजिए नंबर एक के अंदर स्वारसंदी वर्दी यन अयादी पूरू पूरू पूरा का पूरा हटा दिया है आग ये अंदर वेंजन संदी है परशवरण मौनुस्वार जसत्वे वर्णा नाम प्रतमक्षर नमिस्ताने तरत्य वर्ण परिवर्तनम यह सारा का सारा आटा दिया है यानि कि हमने पहले यह आपको बता दिया था कि Vengeance संदी और स्वर संदी आपके कॉर्स में नहीं है आपके कॉर्स में केवल विसर्ग संदी है जो पहले हम बता चुके क्योंकि यहां पर जो है वो सब कदंद परत्य इसके अंदर तव्यत और अनियर आपके हटा दिये हैं पहले हमने जो पढ़े थे वहां पर पढ़े थे सत्री सानच वो आपके कोर्स में हैं यहां पर बाग के अंदर तद्धित परत्य में त्वै और तल वो सरल वाले परत्य थे लेकिन यह हटा दिये हैं वहा पर पड़त प्रक्ते यह आपके और के पोद्क से आपके हाड़े ऑपके यह हैंए अवे भी आपके हमारे चैनल पर बहुत अच्छे से पढ़ाए हुए看看 सारे आप अध्यान आप कर सकते हो बिल्कुल नीशूल कुरूप में क्योंकि यूटूब चैनल पर है अब आपको ले चलते हैं वहाँ जो दो टॉपिक आपके रचनात्म कारे के हटा दिये थे उनकी तरफ ले चलते हैं जी हाँ आपके रचनात्म कारे के पेज नमर 13 पर जो दो टोपिक दिया हैं यह आपके 10 संस्किर्ट अटाया गया डिलेटर कॉर्स है जी पहला चित्रादारित इसको अलग-अलग नहीं साथ में लिखना चाहिए नहीं तो संदी नहीं होती है चित्र आदारित वर्णनम यानि चित्र वर्णनम आपके हटा दिया गया ये तीन नमबर का था पहले पांस साल से कौर्स चला आ रहा है इस साल ये कौर्स हट जाएगा और सहमोशी आपके आ जाएगी अगले वाले जो अब नाइत पे पढ़ रहे हैं उनके लिए ये लास्ट वर्णनम यानि कि आपको ऐसा जो आच ये आपके कौर्स एटा दिया गया है अब आपको ये नहीं पढ़ना है जो पढ़ना है पहले हम बता चुके हैं, अब आपको इतना ही पढ़ना है, मैं कहके शिक्षा गुरु उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, अच्छा लगा है तो आप लोग शेयर जरूर करें, लाइक जरूर करें, और सब्सक्राइब तो आपने कर ही लिया गया तो आप लोग इस तरह से अपने दोस्तों को बताएं अपने जो रिष्टेदार जो भी राजस्तान के क्राइटेरिया में रहते हैं उन सभी को बताएं कि इस तरह से एक यूटूब चैनल जो समय समय पर सारी सूच्राएं अपडेट करते रहते हैं और इनी शब्दों के यानि हम से करो